आज मैं आपके साथ lahori chicken shorba की रेसिपी शेयर करूँगी। सर्दियों में ये शोरबा खाना बहुत ही मुफीद होता है और गर्मा गर्म शोरबा बहुत ही अच्छा लगता है। आज हम इसको बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएँगे और बहुत ही कम मसालों में बनाएँगे, लेकिन फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल बनेगा। तो चलिए इसको हम बना लेते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए चिकन। तो यहाँ पर मैंने चिकन के दो बड़े बड़े पीसेस लिए हैं और इनको हम धो लेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें थोड़ा सा कट लगा लेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह पर चिकन के छोटे पीस भी ले सकते हैं। आप ये रेसिपी चिकन के छोटे पीसेस से भी बना सकते हैं। जायके में कोई फ़र्क नहीं आएगा, जायका दोनों का सेम होगा। तो ये बड़े बड़े पीसेस देखने में अच्छे लगते हैं, प्रेजेंटेबल लगते हैं। तो अब हम इनको धो लेंगे और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। एक से डेढ़ टीस्पून मैंने इसमें नमक डाल दिया है और इसमें हम डाल देंगे पानी और इसको रख देंगे आधे घंटे के लिए। आप इसको इसी तरह से रख दीजिए, जिससे चिकन अच्छे से साफ भी हो जाएगा और नमक इसके अंदर तक चला जाएगा। और ये देखिए मैंने यहाँ पर आठ दस डब्बे लहसुन के लिए हैं, इनको हम पीस लेंगे। और ये मैंने कुछ मसाले लिए हैं। आधा टीस्पून मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर और आधे टीस्पून से कम मैंने हल्दी पाउडर लिया है, आधा टीस्पून पिसा हुआ जीरा लिया है और आधा टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने लिया है नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे। हमने चिकन में भी नमक डाला था, इसलिए नमक थोड़ा सा ध्यान से डालिएगा। और मैंने यहाँ पे लिया है एक दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची और ये मसाले हम बाद में डालेंगे। एक टीस्पून सौंफ लेंगे और इसे हम किसी कपड़े में बांध लेंगे, पोटली बना लेंगे। और अब देखिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में हम डाल देंगे घी। तो ये रेसिपी देसी घी से बनती है। देसी घी से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो हम यहाँ पर बहुत ही कम घी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर आधा कप से थोड़ा सा कम घी ऐड किया है। इस रेसिपी में घी ज़्यादा जाता है, जो मार्केट में बिकता है तो उसमें घी ज़्यादा रहता है, मगर हम इसे कम से कम घी में बनाएंगे। अब हम क्या करेंगे, चिकन के पीसेस को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसको फ्राई करने में पाँच से आठ मिनट लग जाते हैं। मीडियम फ्लेम पर फ्राई कीजिएगा। चिकन को हम सब तरफ से उलट पलट कर अच्छी तरह से मार्क्स आ जाने तक फ्राई कर लेंगे। चिकन फ्राई हो गया है, इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। और ये देखिए बोटी अच्छे से गल भी गई है। अभी थोड़ी सी टाइट है ये, अभी ये और पकेगी। तो अब हम क्या करेंगे, बोटियों को निकाल लिया है मैंने। अब जो कढ़ाई में घी है इसमें हम डाल देंगे पिसा हुआ लहसुन और इसको हम एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे सारे मसाले। सौंफ को मैंने कपड़े में बांध लिया है और इसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। इन मसालों से ही शोरबे में एक बहुत ही अच्छा यखनी वाला फ्लेवर आएगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब हम मसालों को तीन से चार मिनट तक भून लेंगे। मसालों को अच्छे से भून लीजिए, कोई कच्चापन बाकी ना रहे। मसालों को मैंने तीन चार मिनट के लिए भून लिया है। इसमें हम पानी ऐड करेंगे। पानी हम इसमें ऑलमोस्ट एक लीटर ऐड कर देंगे और इसमें जो चिकन के पीसेस थे वो डाल देंगे और डालकर हम ढक कर इसे पकाएंगे और तब तक पकाएंगे जब तक चिकन अच्छे से गल नहीं जाता। चिकन को खूब अच्छे से गला लेना है, इस चीज़ का ध्यान रखें। इसको हमें खुला हुआ ही पकाना है, इसको कुकर में ना गलाइएगा वरना इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो ये लीजिए हमारा शोरबा बनकर तैयार है, chicken shorba बनकर तैयार है। इसे हम सर्व कर लेंगे। तो इस तरह से आप सर्दियों में शोरबा बनाइए, चिकन का शोरबा बनाइए। जायके में ये बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बना है और इसका फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त है। आप इसको बनाइए और सर्दियों में इसे एंजॉय कीजिए।
और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ बोटी कितनी अच्छी तरह से गल गई है। चलिए फिर हम इसको निकाल लेते हैं एक बोल में। तो इसको आप सर्दियों में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और गर्मा गर्म सर्दियों में बहुत ही अच्छा लगता है। ये सर्दियों की ख़ास रेसिपी होती है, तो इसको आप अपने घर ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये हेल्दी भी होता है बहुत ही ज़्यादा, छोटे बच्चों को या फिर बुज़ुर्गों को ये ज़रूर दीजिए। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी शोरबा होता है। इसको गाढ़ा करने के लिए आप इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं, लेकिन ये उसके बिना बहुत ही ज़्यादा मज़े का लगता है। तो इस सर्दी आप इस शोरबे को ज़रूर बनाइए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching my video.